हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशक करता हूं आप सब ठीक होंगे मैं मनीश स्वाक्त करता हूं एक बार फिर से आपका यूटूब चैनल एक्जाम जैस्ट में इस वीडियो में बात करने वाले एंटी पीसी के जो आपके एड्मिट कार्ड है लेवल फॉर और लेवल सिक्स के लिए वो कब तक आ जाएंगे और बाकी के जो लेवल बचे हुए हैं टू थ्री और फाइफ इनके आपके एड्मिट कार्ड कब तक आ जाएंगे और जो आपकी कट ओफ रेंज है यानि के कट बीच में आपकी जा सकती है वो मैं आपको एक फिकर बताऊंगा लमसम चिस्से की आप अपनी तैयारी को और भी अच्छा और अपना स्कोर सेट कर सकते हैं कि मुझे इतने मांक्स लाने हैं और इसके अंदर आपको लास्ट मिनट्स टिप्स क्या अपनानी है क्योंकि लेवल प्रोर लेवल 6 का जो एडमिट काड़ है कल आपका आ सकता है तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर निविजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूब प्रेस कर दीजेगा गोर्मेंट जोब की पलपल अपडेट के लिए और इस वीडि को आप मिस्क कर देंगे और आपको एक्जाम में उन टोपिकों से फाइदा होने वाला है तो लाश्ट तक वीडियो में बने रही है सबसे पहले हम बात करते हैं एडमिट कार्ड आपके कब आ जाएंगे तो यह मैं और वी अलावाद की ओफिशल वेब साइट पर हूं और इसके अंदर 28 अप्रेल को जो है मिनिस्ट्रियर आइसुलेटिट के इसकिल टेस्ट का जो चिज़ लटाया है उसका लिंक इनों ने दे दिया है कि इसकोर कार्ड इसके अंदर है और जिनका स्किल टेस्ट होना है साथ उनके बारे में इसमें बताया गया है हमारे लिए जो इंपोर्टन नोटिस है वह 26 अप्रेल को अप्लोड किया था जैसा कि आप देख सकते हैं और इसके अंदर लेवल 4 और लेवल 6 के अं मुरा दियों में बहुत बड़ी दिक्कत स्टि इन्तिमेशन क्या हुआ है कि सब बहुत दूर दूर डाले किसी का 2000 किलो मेटर दूर तो एस इन्होंने क्यों क्या है इसके बारे में मैं आप से बात नहीं करूंगा क्योंकि यह डिपार्टन्ट का रूल है जहां भी आपको सेंटर लोट होगा आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा आपके जो लेवल फोर के और लेवल सिक्स के एड्मिट कार्ड हैं वो साइड कल आपको शाम तक देखने के लिए मिल जाएं और उसके बाद आपका उसके बाद आपके लिए मैं चार दिन का समय बचेगा क्योंकि किसी किसी का जो चैंटर ने काफी दूर डाल दिया तो उनको दो दिन पहले किसी को एक दिन पहले निकलना होगा तो आप एड्मिट कार्ड आने के बाद मात चार दिन या तीन दिन मानकर चलिएगा अब मैं इसमें बात करता हूँ कि लेवल जो बचे हूँ है टू थ्री और फा हूँ तो 25 कोस्चर उन टोपिकों से आये हैं तो आप उन टोपिक को देखे बीना वीडियो को छोड़कर ना जाए तो मैं बात करता हूँ लेवल टू थ्री और फाइफ की तो जहां तक रेलवे की एक्जाम लेने का सवाल है तो मई के मंत में ये एक्जाम होना लेवल टू थ्री और फाइफ का थोड़े से मुश्किल है क्योंकि रेलवे कोई भी एक काम कराने के बाद रेस्ट लेता है उसके बाद काम कराता है अगर फिर भी जो भी लेवल टू थ्री और फाइफ के लिए क्वालिफाई हूँ है मैं उनको ये एक अपनी तरफ से सजिशन देना च पारिक तक ही अपना स्लेवर्स कंप्लीट ठक ही है क्योंकि ऐसा भी हो सकता है जैसे कल या परसो अगर आपकी एडमिट कार्ड आते हैं तो हो सकता है कि लेवल टू थ्री और फाइफ के आपके डेट भी अनौंस कर दिये जाए तो इसलिए आप अपने प्रिपेड चाहिए कुई वी सब्जेक्ट कोई भी टोपिक आप अपना डिलेंग करिए कि एकज compliqué नई है और देट नहिं यह तो हम अभी बात में कर लेंगे क्योंकि डट एकदम माईएगी और आपको एकजाम दएने जाना होगा उसके लिए फिर आपको ही टुक होगा कि मैंने एकजाम में अ को है और आप तस्तारिक तक अपना जो है स्लेवर्स कम्प्रीट कर लीजिए अगर में कट उफ कि इसके अंदर बात करता हूं तो आप अगर पिचासी से सो के बीच में आपकी जो है मैंने बता था कि मैं कट ऑफ रेंज बताओंगा कट ओफ नहीं बताऊंगा क्योंकि पेपर से पहले कट ओफ बता पाना पॉसिबल ही नहीं है तो मैंने एक रेंज बता दिया है अगर आप मोक टेस्ट में इनके बीच में आ रहे हैं तो कहीं न कहीं आप सेफ है अगर आप पिचासी से नीचे हैं तो फिर आपको कैटिगरी व नहीं और नेस्ट आपका सब्सक्राइब को माधा है खाले कि किणंचर अने नहीं नहीं इस it नो में बताना नहीं हैं तो ल में जो आपके ग्या इस नहीं को कहा हो भी कलिए श्यृत नहीं तो रहा है यह तीन जो लेवल ए प्रिए लेवल फाइफ इनके अंदर आपके कंडिडिड बहुत जादा है लेकिन आप अपने एक्जाम को इस तरीके से मत देखिए कि आपके जो उनके अंदर 2000 पोश्ट है और आपके दो लेवल क्वालिफाई हुए हैं सेकंड लेवल के लिए क्वालिफाई हैं तो आपके कॉम्पेटिशन के लिए 120 बच्चे हैं देखिए ओवर रोल रेल में ने जो सेकंड टिजल निकाला है रिवाइज टिजल निकाला उसके अंदर 20 गुना कैंडिडिट ही लिए गए है यानि कि टोटल आपके साथ लाग के क क्योंकि अगर आपका क्वालिफाई हो चुका है और आपके स्टेट में या आपके जोन में कॉम्पेटिशन ज्यादा है तो पोस्ट तो कहीं न कहीं 35,000 कैंडिडिड या फिर जितने आपके वैकंसी हैं आपके जोन में उतने कोई मिलेगी कोई ऐसा तो है नहीं कि एक जाना नबर आएं तो वह ग्रेजवेशन वाली लेवल वाली लेवल फाईफ वाली प्रस्ट को ही चूनेगा दोफ, रोसने डोल्य काथ लेव2 प्रस्ट को वह नहीं चूनेगा तो जिनके नमबर ज्यादा आए कि इसा नमबर अबर आ योंन को ज्योब नहीं मिलें ईसलिग तो चलिए अब मैं आपको कुछ important topics बता देता हूं कि जो आपके exam के लिए point of view से बहुत ज़्यादा important देखिए जैसे कि आपको सभी को पता है कि 50 number की आपकी जो है gk आनी है तो gk के अंदर आपको physics, chemistry और biology, biology का weight ज़्यादा रहता है chemistry और physics का weight जितना रहेगा biology का उतना अकेले का रहेगा अगर chemistry, physics के मान लीजिए 5 सवाल आते हैं तो biology के आपके 7 से 8 सवाल आएंगे अगर आपने इन दोनों को अच्छे से कर लिया है तो आप easily exam में अच्छा perform कर सकते हैं अगर मैं बात करता हूँ topics के पारे में तो physics के अंदर आपको light से सवाल देखने के मिलेंगे और आपका हो सकता है एक दो numerical भी आ जाए और उसके बाद अविशकार जो है कि भोतिगी में जो current में नोबल पुरुशकार मिले हैं वो आ सकते हैं सेम केमिस्ट्री में भी आ सकते हैं केमिस्ट्री में आपका प्रियोडिक टेवल जो है वह बहुत में सब्जक्ट टोपिक है उसको आप बहुत अच्छे से करके जाईएगा और प्रियोडिक टेवल के बाद केमिस्ट्री के अंदर जो रिक्शन से आपकी उश्मा शेपी उश्मा शोशी घ्रॉष्ट घ्र्मिक ट्रेक्सन कौन से होती है यह सब और इसके अंदर जो कैमिकल्स के नाम है जैसे सीयों को केल्सियम हैट्रोकसाइड या केल्सियम ओकसाइड को क्या बोलते हैं बिना भुजा चूना बोलते हैं यह इस सब्जेक्ट में से इन सब टाइप के सवाल आएंगे और अगर मैं बात करता हूं बाइलोजी के बारे में आपसे तो बाइलोजी के अंदर आपको human body पूरा हैं और आपका जो इसके अंदर vitamins हैं और आपके blood वाले की ओ ब्लेड का है छोटे सवाल आपसे पूछ सकता है तो आप सभी के लिए प्रिपेर होके जाएए और बाइलोजी के अंदर क्या आपकी नई invention हुई है क्योंकि होती रहती है और क्या nobel prize मिला नोबल प्राइज तो सब्सक्राइब करके ही जाने होंगे अगर मैं बात करता हूं और टोपिक से बारे में तो आप history को अच्छे से पढ़ लिजेगा history history के अंदर जो आपका गांधी का एरिया है गांधी से ट्रिलेटिट जो भी पार्ट है उसको अच्छे से कवथ कर लिजेगा जोग्रफी के अंदर आपके डैम्स हो गए अब भ्यारन हो गए यह सब आप इजिली याद कर सकते हैं और आपकी रीवर्स हो गई आपके लेक्स हो गए आपके दर्रे हो गए यह सब आपको याद कर लेने हैं और अगर मैं बात करता हूं economics के वारे में तो economics में आपके पास कोई भी किताब हो आप वो सारे topic जो भी है एकोनोमिक छोटी सी होती है एक्जाम से तिलेटिड वह पढ़ लीजेगा और इसके अंदर एक है Constitution Constitution के आपके जितने भी अनुछेद हैं वह अच्छे से याद होने एक साल के करंट अफेर को आप करके जाते हैं तो आप इजिली 50 में से 35 प्लस के तो जो हैं Attempt करकर आ सकते हैं और उसके बाद आपके 30 प्लस सवाल जो है राइट हो सकते हैं और 30 प्लस सवाल के राइट होने का मतलब है कि आपने बहुत ही बड़ी उपलब्दी हासित कर दिया क्योंकि आपको पताएं कि रेलवे जी के कहीं से भी कुछ भी पूछता है अगर आप स्मार्ट स्टेडिक करेंगे तो रेलवे की जी के को पकड़ पाएंगे अगर आप ऐसे ही सब कुछ पढ़ते जाएंगे तो रेलवे सवाल इस तरीके से देता है कि आपको कुछ समझ नहीं आएगा और वहाँ पर आप गलत ओप्शन पर टिक कर देंगे जिससे आपका नेगिटिव मार्किंग ज्यादा हो जाएगा इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़े समझाने की कोशिस की हैं अगर इतना धन्यवाद